T20 World Cup 2024 का 36वा मुकाबला पाकिस्तान और Ireland के बीच खेला जाएगा यह मैच भारतिय समय नुसार संडे 16 जून को रात 8 बजे से सुरू होगा आपको बता दे कि दोनों टीम पहले ही बाहर हो चुकी है ऐसे में पाकिस्तान और Ireland दोनों के लिए सम्मान बचाने की लड़ाई है आए इस वीडियो में पाकिस्तान वर्सेज कैनडा मुकाबले की पिच रिपोर्ट दोनों टीमों की संभावित प्लेंग लेवन और एक बेस्ट ड्रेम लेवन टीम क्या हो सकती है इसके बारे में बताते हैं लेकिन वीडियो सुरू करें उससे पहले अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें तो फ्लोरीडा के सेंटरल बोबाड रीजनल पार्क स्टेडियम की पिच को आप कुछ हद तक बल्लेवाजी पिच मान सकते हैं इस मैदान पर कुछ हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिले हैं और इसका औसत स्कोर 166 तक है तो कुल मिलाकर एक बार फिर आपको यहां एक धमाकेदार मुकाबला देखने को मिल सकता है अब अगर दोनों टीमों की प्लेंग लेवेन के कुछ प्रमुक खिलाडियों की बात करें चली अब बताते हैं कि आप किन ग्यारक खिलाडियों को चुन कर एक बेस्ट फैंटसी टीम बना सकते हैं तो सबसे पहले आप बिकेट कीपर के स्लोट में मुहमद रिजवान और लोरकें टकर को रख सकते हैं आगे बैटर्स के लिए आप बावर आजम, फकर जमान और एंड्यू बालवर्नी को आजमा सकते हैं और लाउंडर्स के बिकल्प में आप मार्क अडायर, गेरत दिलानी और शादाप खान को सामिल कर सकते हैं अंत में गेंदवाज के रूप में आप साहिन अफ्रीदी, नसीम सा और जोस्वा लिटिल को अपनी फैंटसी टीम में रख कर इसे मजबूत बना सकते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन के पहले वेस्ट बिकल्प क्रमसा मुहमद रिजवान और नसीम सा हैं दूसरे विकल्प के तौर पर आप बावर को कैप्टन और मार्क अडायर को वाइस कैप्टन बना सकते हैं तो ये थी पाकिस्तान वर्सेज आरलेंड मुकाबले के लिए एक बेस्ट ड्रेम 11 फैंटसी जीम ऐसे और ने वीडियोज के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें